DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees online admission open visit DPS Ajmer dot in.
Rajasthan में आखिरकार दो माह के अंतराल के बाद विमान फिर से उड़ान भरने को तैयार हैं। सोमवार से जयपुर एयरपोर्ट फिर उसी चुस्ती फुर्ती के साथ काम पर होगा। यहाँ 25 मई से 13 शहरों के लिए 21 फ्लाइट का संचालन शुरू होने जा रहा है। वहीं अगर लॉकडाउन से पहले की बात करें तो यहाँ से 21 शहरों के लिए फ्लाइट का संचालन हो रहा था। अभी मुंबई, बेंगलुरु, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता, हैदराबाद, पुणे, आगरा, सूरत, जालंधर, उदयपुर, अमृतसर, गुवाहाटी और वाराणसी के लिए विमान यहाँ से उड़ान भरना शुरू होंगे। वहीं डोमेस्टिक फ्लाइट्स में शुरुआती दौर में फ्लाइट फ्लाइट्स की जो संख्या है उसको कम रखा जाएगा और उसके नतीजे देखने के बाद ही आगे की उड़ानों की रूपरेखा तय की जाएगी। फिलहाल नागरिक उड्डयन मंत्रालय की तरफ से उड़ान के किराए को लेकर न्यूनतम और अधिकतम कैटेगरी तय की गई है। फ्लाइट्स के उड़ान समय के आधार पर सरकार ने यात्रा किराए को सात भागों में बांटा है। इसमें लोअर और अपर बैंड निर्धारित किया गया है, यानी कि फ्लाइट्स के लिए यात्रा किराया न्यूनतम और अधिकतम फिक्स होगा, जिसमें सबसे पहले सेक्शन में 40 मिनट तक की उड़ान के लिए न्यूनतम किराया 2000 और अधिकतम किराया 6000 रुपये निर्धारित किया गया है। इसी तरीके से 40 से 60 मिनट की उड़ान के लिए यह 2500 और 7500 रुपये होगा। 60 से 90 मिनट की उड़ान के लिए 3000 से लेकर 9000 और 90 से 120 मिनट की उड़ान के लिए यह किराया 3500 से 10000 रुपये तक रहेगा। 120 से 150 मिनट तक की उड़ान का न्यूनतम किराया 4500 रुपये होगा और अधिकतम 13000 रुपये हो सकता है, जबकि 150 से 180 मिनट तक की उड़ान का किराया 5500 रुपये से लेकर 15700 रुपये और 180 से 210 मिनट की उड़ान का किराया पैंसठ सौ रुपये से लेकर अठारह हज़ार छः सौ रुपये तक तय किया गया है। वहीं बिजनेस क्लास के लिए ये नियम लागू नहीं होंगे। यहाँ पर यूडीएफ, पीएसएफ और जीएसटी अलग से लिया जाएगा। हालांकि आरसीएस उड़ान स्कीम के तहत चलाए जा रहे विमान सेवा पर यह नियम लागू नहीं होंगे। चलिए अब आपको बताते हैं कि किस शहर के लिए कितनी फ्लाइट्स का संचालन यहाँ से शुरू होने जा रहा है। अभी मुंबई के लिए जयपुर से कुल दो फ्लाइट्स होगी, जिसमें इंडिगो की flight six E two one eight सुबह छः बजकर चालीस मिनट पर जाएगी, तो स्पाइस जेट की flight S G two seven nine सुबह आठ बजे जाएगी। बेंगलुरु के लिए जयपुर से तीन फ्लाइट संचालित होगी, जिसमें इंडिगो इंडिगो की flight six E eight three nine सुबह साढ़े पाँच बजे, एयर एशिया की फ़्लाइट सुबह नौ बजकर पच्चीस मिनट पर और इंडिगो की फ़्लाइट दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट पर उड़ान भरेगी।
दिल्ली के लिए कुल चार फ्लाइट यहाँ से संचालित होगी, जिसमें इंडिगो की फ्लाइट दोपहर साढ़े बारह बजे, एयर इंडिया की फ़्लाइट शाम पाँच बजे, एयर इंडिया की फ़्लाइट सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट पर और एयर इंडिया की फ़्लाइट रात नौ बजकर दस मिनट पर उड़ान भरेगी। कोलकाता के लिए इंडिगो की फ़्लाइट शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट पर उड़ान भरेगी। यहाँ के लिए हैदराबाद की अगर हम बात करें तो दो फ्लाइट यहाँ के लिए संचालित होगी। एयर एशिया एयर एशिया की फ़्लाइट सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर और इंडिगो की फ़्लाइट शाम आठ बजकर पाँच मिनट पर उड़ान भरेगी। पुणे के लिए भी यहाँ से दो फ्लाइट का संचालन होगा, जिसमें एयर एशिया की फ़्लाइट शाम पाँच बजकर पंद्रह मिनट पर और स्पाइस जेट की फ़्लाइट शाम चार बजकर पैंतीस मिनट पर उड़ान भरेगी। आगरा के लिए सुबह सात बजकर पैंतीस मिनट पर और एयर इंडिया की फ़्लाइट यहाँ से संचालित होगी। सूरत के लिए स्पाइस जेट की फ़्लाइट सुबह पाँच बजकर पैंतालीस मिनट पर जाएगी। स्पाइस जेट की फ़्लाइट जालंधर के लिए सुबह सात बजकर बीस मिनट पर रवाना होगी। उदयपुर की बात करें तो उदयपुर के लिए स्पाइस जेट की फ़्लाइट सुबह दस बजे यहाँ से उड़ान भरेगी। साथ में अमृतसर के लिए स्पाइस जेट की फ़्लाइट सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर जाएगी। इसके साथ ही गुवाहाटी के लिए स्पाइस जेट की फ़्लाइट दोपहर दो बजकर बीस मिनट पर और वाराणसी के लिए भी स्पाइस जेट की फ़्लाइट दोपहर दो बजकर बीस मिनट पर यहाँ से उड़ान भरेगी।